नमस्कार मैं तनुजांगिड और आप देख रहे हैं न्यूस लाइफ IIMT फिर से IIC की टॉप टैन में परकरार उतरभारत में चोते स्थान पर पहुँचा IIMT विश्विध्याले इंस्टिउशन इनुवेशन काउंसिल ने उतरभारत की सबसे बहतरीन विश्विध्यालों की फेहरिस्त में चोते पायदान पर पहुँचकर IIMT विश्विध्याले ने सभी शिक्षकों और छात्रों को गर्फ करने का मौगा दे दिया है IIMT प्रो वाइस चांसलर डॉक्टर दीपा शेटमानी फिर से उतरभारत की टॉप टेन युनिवरस्टी की लिस्ट में अपनी पोजिशन बनाय रखने के लिए पूरी IIMT विश्विध्याले परिवार को शुपकाम नाय दी डॉक्टर दीपा ने बताया कि किसी भी विश्विध्याले को अधिकतम चार स्टार दिये जा सकते हैं और IIMT ने ये चारो स्टार जीत लिये हैं उन्होंने इस प्रदर्शन के लिए IIMT प्रबंदन से लेकर सिक्षकों और छात्रों को उनकी कड़ी मेनत के लिए बधाई दी PM मोधी बोले डिजिटल बैंक है आज की वास्तविक्ता एक दशक में होंगे आम के हर नागरिक का वित्य सशक्तिकरण करती है हमाई डिजिटल पब्लिक इंफ्रस्ट्रक्चर सॉल्यूशन दुनिया भार के नागरिकों का जीवन बैतर बना सकते हैं सुप्रिम कोट में वायू परदूशन पर सुनवाई जारे सरकार ने बनाई टास्क फोर्स बढ़ते वायू प्रदूशन पर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई के दौरान उतर प्रदेश सरकार ने कहा कि उद्योग बंद होने से राज में गन्ना और डेरी उद्योग प्रभावित हो सकते हैं. हवा के दबाव में यूपी नीचे है और यहां हवा जादा तर पाकिस्ता से आ रही है। यूपी सरकार की इस दलील पर मुख्य नाइदिश एन्वी रमना ने कहा तो आप पाकिस्तान में उद्योगों पर प्रतिबंद लगाना चाहते हैं। वहीं प्रदूशन के मामले में केंद्य सरकार ने सुप्रीम कोर्ट को बताया कि पांस सदस्यों की इंफ मध्यप्रदेश के तीन पुलिस कर्मियों की मौत। चालक नी नियंदर्ण खो दिया। चीप फूलिया से टकराकर दो हिस्सों में बढ़ गई। आइएमेफ में भारतिय मूल की गीता गोपिनात का बड़ा प्रमोशन बनी फर्स्ट डिप्टी मैनेजिंग डारेक्टर। अंदरास्ट्रे मुद्रा कोश की मुख्य अर्थ शास्त्री गीता गोपिनात अब खास भूमिका में निजर आएंगी। भारतिय मूल की गीता गोपिनात पहले आइएमेफ छोड़ कर जनवरी 2022 में वापस हावर्ड विश्वेद्या ले जाकर सेक्षडी कार्य करना चाहती थी। लेकिन अब वे आइएमेफ में रहेंगी। उन्हें प्रमोशन देकर आइएमेफ की फर्स डिप्री मैनेजिंग डारेक्टर बनाया गया है। यह आइएमेफ में दूसरे नंबर का पद है। वे जोफरी ओका मोटो की जगा लेंगी जो अगले साल के शिरुवात में अपना पच छोड़ देंगे। गोपिनात तीन साल से आइएमेफ में चीफ एकोनॉमिस्ट के रूप में कारे कर रही है। न्यूजिलैंड के खिलाव दूसरे टेस्ट से बाहर हुए इशांत शर्मा, जडेजा और रहाने। भारत और न्यूजिलैंड के बीच आज से मुममई के वानखेड़े स्टेडियम में शुरू हुए दूसरे टेस्ट मेच के प्लेइंग 11 में तेश केंदबाच इशांत शर्मा, आल राउंडर रवींदर चटेजा और पहले टेस्ट मेच की कप्तान अजिनके रहाने को जग गया है, दो मैचों के टेस्ट सिरीज का यह आखरी मकाबला है, रिलीज होते ही सो करोडी कलब में शामिल हुई सुनील शेटी की फिल्म मरकड, बॉलिवुड अभी नीता सुनील शेटी ने लंबे समय के बाद साउथ के फिल्म मरकड दलॉयन ओफ द अरेबियन सी से धमाके दार वापसी की है, इस फिल्म के मेकर्स ने दावा किया है कि फिल्म ने एडवांस बुकिंग के जरिये ही सो करोड रुपे का कलेक्शन कर लिया है, डारेक्टर प्रियदर्शन निर्देशित फिल्म मरकड मल्यानम के अलावा हिंदी, तमिल, तेलगो और कन्नरभाशा में भी रिलीस हुई है, यह भी दावा किया गया है कि यह पहली भारतिय फिल्म है, जिसने रिलीस से पहले एडवांस बुकिंग के जरिये सो करोड कलब में एंट्री ली है, आज के लिए बस इतना ही कल फिर मिलेंगे देश तुनिया की नई जानकारियों के साथ, सब्सक्राइ कीजिए और देखते रहें न्यूस लाइफ